तो देखिए फ्रेंड्स, अब हम ये 4 इंच का रिंग ले लेंगे और अंदर का जो हमारा हिस्सा है, जो येलो कलर का मैंने बॉटल डाल के जो हिस्सा बनाया है वो हम बना लेंगे। फ्रेंड्स, मुझे पता है मैंने ये वीडियो 2 पार्ट्स में आपके लिए अपलोड करी है, लेकिन यकीन मानिए मैं इसको पूरा एक साथ अपलोड करना चाहती थी, पर पता नहीं कुछ प्रॉब्लम हो रही थी, इसलिए मैंने इसको 2 पार्ट्स में अपलोड किया है और बिल्कुल बैक टू बैक अपलोड किया है। तो प्लीज़ आप अगर आप फर्स्ट पार्ट या सेकंड पार्ट ऐसा कुछ ना देख पाए तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो चेक करना बिल्कुल भी मत भूलिए। और देखिए अब मैंने इसमें करीब 30 कॉर्ड्स डाल दी है जो 1 मीटर लॉन्ग है और डिटेल्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप जानते हैं। और यहाँ पे मैं 4-4 कॉर्ड्स को लेके इसमें स्क्वायर not लगा लूँगी और ऐसे ही हम इसका पूरा राउंड कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए ये मैंने थोड़ा सा कंप्लीट कर लिया है यहाँ पे। और याद रखिए फ्रेंड्स, ये 30 कॉर्ड्स हैं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे चुकी हूँ। और यहाँ पे मैंने 3 नॉट्स लगाई है और उसके साथ बाजू में 2-2 नॉट्स लगाई है, एक के नीचे एक, और फिर उसके बाद मैंने एक एक बीड डाल के फिर से उसके नीचे एक एक स्क्वायर not लगाया है। ऐसे ही हमें ये लाइन कंप्लीट कर लेना है। फ्रेंड्स, ये जो अंदर का डिज़ाइन है ये बहुत ज़्यादा सिंपल है, सिर्फ आपको स्क्वायर not लगाते जाना है और जो डिस्टेंस मैंने रखा है वो आप अपने हिसाब से रख सकते हो। मैंने ज़्यादा बीड्स इसमें ऐड किए हैं, एक राउंड में करीब 15 बीड्स जाते हैं। आप अगर इतने बीड्स इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो मैंने इसमें जितने राउंड बनाए हैं आप उससे कम राउंड्स भी बना सकते हैं।
और ऐसे ही हम बीड्स को डाल डाल के इसको कंप्लीट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, ये जो हमारा बॉटल है ये मैंने इसमें थोड़े होल्स बना लिए हैं ताकि क्योंकि हम डिज़ाइन काफ़ी पास पास बनाने वाले हैं, काफ़ी सारे बीड्स उसमें डालने वाले हैं, तो मैं चाहती थी कि जब भी हम इसके अंदर लाइट छोड़े तो उसकी किरणें जो है वो थोड़ी सी बाहर आए, इसलिए मैंने इसमें एक सलाई जो होती है घर में उसको थोड़ा गर्म करके इसमें होल्स बना लिए हैं और इसके नीचे का हिस्सा भी मैंने चाकू को गैस पे गर्म करके इसको कट कर लिया है।
तो देखिए फ्रेंड्स, अब मैंने यहाँ पे दो लाइनें बना ली है बीड्स को डाल के, और अब मैं इसमें बॉटल डाल के आपको दिखाने वाली हूँ। इस तरह से हम अपना बॉटल इसमें सेट कर देंगे। फ्रेंड्स, ये क्लिप मैंने पहले बनाया था तो इसीलिए इस बॉटल में आपको छेद नहीं दिखेंगे, लेकिन मैंने बॉटल बाद में वो इसमें डाल दिया था। और अब मैं इसमें फिर से बीड्स को डाल के इसको इसी तरह से कंप्लीट कर लूँगी। फ्रेंड्स, ये अंदर का डिज़ाइन बहुत सिंपल है, सिर्फ स्क्वायर not लगाते जाना है और बीड्स को डालते जाना है।
तो फ्रेंड्स, पूरी बॉटल में हम ऐसे ही डिज़ाइन बनाएंगे। याद रखिए, जब आपका थोड़ा सा डिज़ाइन बन जाएगा तो आपको इसमें बॉटल डाल के बनाना है ताकि आपका शेप ख़राब ना हो। और ये मेरा बॉटल का डिज़ाइन कंप्लीट हो चुका है। ये हम अंदर लगाने वाले हैं। इस यहाँ पे मैंने 6 लाइंस बना ली है, राउंड्स बना लिए हैं, आप देख सकते हैं। ये जो बीड्स डाल के मैंने राउंड बनाए हैं ये 6 है। और इस बॉटल के शेप में, यानी कि ये जो लंबाई है बॉटल की, इसमें इतने ही आएंगे और इससे ज़्यादा लंबा मत बनाइए। अब ये 4 इंचेस का रिंग मैं ले लूँगी। मैंने शुरुआत में आपसे कहा था हमें 2 चाहिए। और ये सारी कॉर्ड्स मैं इसके अंदर से निकाल दूँगी। और अब ये सारी कॉर्ड्स हम यहाँ ऑब्वियसली इस रिंग में डाल देंगे ताकि ये यहाँ पे अच्छा सा बॉर्डर बन जाए। ऐसे ही मैं ये सारी कॉर्ड्स इसमें डाल के इसको कंप्लीट कर लूँगी। तो देखिए, मैंने सारी कॉर्ड्स इसमें डाल दी है, आप देख सकते हैं। और अब हम ये ना वेस्ट वाली जो हमारी कॉर्ड्स है इनको हम कट कर देंगे। ये सारी एक्स्ट्रा की कॉर्ड्स हैं।
लाइटर से हम इनको अंदर की तरफ स्टिक कर देंगे। ऐसे ही हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, ये सबसे मेन पार्ट है, आप बिल्कुल ध्यान से देखिए। मैं आपको बताऊंगी कि ये जो बॉटल है या आप अंदर की तरफ इसको कैसे बांध सकते हैं, कैसे हैंग करना है। ये देखिए, मैं एक येलो कलर का कॉर्ड ले लूँगी और जहाँ पे हमने ये ऊपर वाली बेल्ट बनाई है उसके बिल्कुल पास में, या तो आगे की तरफ या तो पीछे की तरफ, लेकिन ज़्यादा दूर मत लगाइएगा। आप चाहे तो पीछे की तरफ भी लगा सकते हैं। बिल्कुल पास में आपको ये वाला कॉर्ड अटैच कर देना है। मैं येलो कॉर्ड इसलिए अटैच कर रही हूँ ताकि आपको ठीक से दिखे कि मैंने कहाँ पे कॉर्ड को डाला है।
ये कॉर्ड नीचे आ चुका है रिंग के अंदर से, तो आप समझ गए होंगे जब हम लाइट को ऊपर से छोड़ेंगे तो ये सीधा इस येलो कलर की हमारी बॉटल शेप जो है इसमें आ जाएगा। अब हम इस बॉटल को यहाँ पे हैंग कर देंगे। याद रखिए हमें क्योंकि हमने इस बॉटल रिंग में 30 कॉर्ड्स डाली है तो आगे की तरफ आपको 15 कॉर्ड्स रखनी है और पीछे की तरफ 15 कॉर्ड्स, यानी कि ऐसे 2 पार्ट्स कर लेना है और फिर साइड में आपको दोनों कॉर्ड्स डालना है। और याद रखिए आपको डिसाइड करना है कि आपको इसका लंबाई जो है वो कितना रखना है, कितना हैंग करना है। ज़्यादा नीचे मत लगाइएगा वरना ये दिख जाएगा कि आपने यहाँ पे इसको रिंग को हैंग किया है, जो दिखाई नहीं देना चाहिए। बहुत सफाई से लगाइए। इसी तरीके से हम दोनों में नॉट लगा के इसको टाइट कर देंगे। यहाँ पे हमें दूसरे साइड में भी इसको हैंग करना है फ्रेंड्स। ये देखिए, अब ये दोनों तरफ से हैंग हो चुका है, अटैच हो चुकी है इसमें, और ये बहुत सुंदर दिखता है। और याद रखिए इसको आपको ज़्यादा नीचे नहीं लगाना है और ना ही बहुत ज़्यादा ऊपर लगाना है। ये देखिए ये इस तरीके से लग चुका है। इतना ही गैप आपको भी रखना है। अब हम इन कॉर्ड्स को कट कर लेंगे ताकि हम यहाँ पे बेल्स वगैरह लगा सकें। तो फ्रेंड्स अब हम क्या करेंगे, ये जो हमने बेल्ट बनाई है, 4 बेल्ट बनाई है मैंने, आगे 2 और पीछे 2, इनको हमें नीचे की तरफ जैसा वो कैप हमने ऊपर बनाया है वैसा ही कैप हमें नीचे लगाना है। ये जो मैंने कैप बनाया है वैसा ही कैप मैंने एक और बना लिया था जो हमें नीचे लगाना है। ये देखिए बिल्कुल सेम है, वही मैंने 3 इंच का रिंग लेके उसमें 20 कॉर्ड्स को डाल दिया है और फिर मैंने नॉट्स लगा के यहाँ पे लॉक कर दिया है। फिर मैंने नीचे नेट बना के 6 इंचेस का स्क्वायर रिंग लगा दिया है। अब मैं इस पे उन बेल्ट्स को अटैच कर दूंगी ताकि हमारे दोनों पार्ट्स बिल्कुल एक हो जाए। और यहाँ पे मैंने जो लाइन बनाया है वो मैंने यहाँ पे भी बना लिया है। देखिए हम इस तरीके से रखेंगे और इस बॉटल में हमें फिर से कॉर्ड्स को डाल के इस कैप को अटैच करना है। पहले हम बेल्ट लगा लेंगे।
फ्रेंड्स, ये जो एक्स्ट्रा का ग्रीन कलर का कॉर्ड है इसको लेकर हमें ये जो हमारा बाकी का जो रिंग खुला दिखता है उसको भी रैप कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने चारों बेल्ट्स अटैच कर ली है और मैंने यहाँ पे कुछ बेल्स लगा दी है। मैंने ग्रीन कलर के बीड्स को डाल दिया है और मैंने, आप देख सकते हैं, मैंने बीड्स को ऊपर की तरफ रखा है, थोड़ा अलग दिखता है ये, इसलिए ऐसा किया है। और ये बॉटल जब मैंने आपसे कहा था देखिए कि हमें इसको भी अटैच करना है नीचे से भी, तो ये देखिए मैंने ऊपर के बॉटल में जैसे ऊपर की साइड में कॉर्ड डाला था वैसे ही मैंने दोनों तरफ इसमें भी ग्रीन कलर का कॉर्ड डाल दिया है ताकि आपको पता चले। और उस कॉर्ड को मैंने इस कैप के अंदर डाल के नीचे के रिंग में अटैच कर दिया है।
प्रोसेस बिल्कुल वही है। और ये कॉर्ड्स मैंने कट करके अंदर इसको चिपका दिया है। इसमें हम बेल्स और मोती लगा लेंगे ताकि ये थोड़ा सुंदर दिखे। यहाँ पे पहले हम बेल्स लगा लेंगे एक एक मोती डाल के।
इसमें मैं 3 मोती डालने वाली हूँ, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। क्योंकि मैंने ऊपर रेड कलर के बेल्स यूज़ किए हैं इसलिए मैं नीचे ग्रीन कलर का बेल लगाने वाली हूँ। और इन मोतियों को आप अपने हिसाब से प्लेस कर सकते हैं, या तो तीनों को ऐसे नीचे रख सकते हैं या तो फिर आप ऐसे एक को ऊपर, एक को बीच में और एक को सबसे नीचे रख सकते हैं। मैं ऐसे ही रखूँगी। फ्रेंड्स, ये जो कॉर्ड है ये जब तक आप श्योर नहीं हो जाते लेंथ को लेकर तब तक इसको कट मत कीजिएगा और कट करने के बाद अंदर इसको लॉक कर दीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा कंदील बनकर बिल्कुल रेडी है। I hope आपको ये लालटेन वाला डिज़ाइन पसंद आया होगा। मैंने ये कहीं पे नहीं देखा है, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना मैं इस डिज़ाइन को रिक्रिएट करूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे अपने व्हाट्सएप पे, अपने फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे और पिंटरेस्ट पे कहीं पे भी शेयर कीजिए और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करके उनकी दिवाली भी स्पेशल बनाइए। आप अगर इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तो ये मेरे चैनल के लिए भी ऑब्वियसली बहुत अच्छा होगा। मुझे सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे फेसबुक पेज को भी आप लाइक कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, कामना करती हूँ आपकी ये दिवाली बहुत स्पेशल हो। चलिए फ्रेंड्स, मैं अब आपसे मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए और इस वीडियो के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस हो तो कमेंट बॉक्स में पूछिए, आपको जवाब ज़रूर मिल जाएगा। ओके फ्रेंड्स, बाय। इसे बनाइए ज़रूर।